आज हम आप लोगों को TGT और PGT में पूछेगे previous year के questions बताएंगे तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो रात देखिए चलिए शुरू करते हैं पहला question है बानस्पतिक सर्फ है बानस्पतिक सर्फ किसे कहा जाता है TGT 2004 में पूछा गया और PGT में भी 2004 में पूछा गया था यह प्रशन तो इसका answer होगा C टेलिडोफाइट्स बानस्पतिक सर्फ कहे जाते हैं यह जो टेलिडोफाइट्स होते हैं यह botanical snacks कहे जाते हैं जबकि ब्रायोफाइट्स जो होते हैं उन्हें बानस्पतिक उभाइचर कहा जाता है यानि टेलिडोफाइट्स को बानस्पतिक सर्फ कहते हैं और ब्रायोफाइट्स को बानस्पतिक उभाइचर कहा जाता है वास्तविक रूप से टेलिडोफाइट्स सर्फ प्रथम इस्थली पौधे होते हैं इन्हें अगर वास्तिविक रूप से देखा जाए तो सबसे पहले इस्थली पौधे कौन है टेरिडोफाइट से होते हैं नेक्ट कुछिन है टेरिडोफाइटा का मुख्षी पौधा है इस्पोरोफाइट, एपिफाइट, सेप्रोफाइट, गेमिटोफाइट टेरिडोफाइटा का मुख्षी पौधा क्या है TGT 2004 में प्रश्ण पूछा गया था इसका आंसर होगा पहला इस्पोरोफाइट बता दें कि टेरिडोफाइट का मुख्षी पौधा बिजारोद भिद या इस्पोरोफाइट होता है Sporofite को Hindi में बिजाडो भिद कहा जाता है तो जो Tridophites का मुख्वी पौधा है ये बिजाडो भिद होता है या कहले जै कि Sporofite होता है जो जड़ तना पतियों में बटा होता है जड़ तना और पति में बटा होता है यह धिगूडित होता है टूयन डिपलाइड दिगुडित होता है और शेफरोफाइट ऐसे पौधे होते हैं जो मुर्यत कर्बनिक पदार्थों से अपना पोशन प्राप्त करते हैं उन्हें शेफरोफाइट कहा जाता है और इस पौरफाइट टेलेडोफाइट हो गया है नेश्ट कुछ चन है टेले फाइट का मुख्य पौधा होता है उसे बीजाड़ोध भीद कहा जाता है नेश्ट कुछिण है प्रारमभीग बीजीः प्रविर्ती किस्व में पाई जाती है ये 273 में कुछ पोचा हSeal सिले जिनेला में प्रारमभीग बीजीः प्रविर्ती पाई जाती है यह जो आप इसमें निर्मित भी सत्त बीच नहीं कहे जाते हैं, यानि ट्रिव सीट्स नहीं होते हैं, क्योंकि इनकी गुर विजान धानी में उच्छ स्रेणी के विजान युक्त पॉधों के समान अध्यावरणों का अभाव होता है, यानि उच्छ स्रेणी के पॉधों के समान पूछा गया था और दो हजार में भी पूछा गया था तो इसका आंसर होगा पहला लाइको पोडियम से रिटम समभाणी पीधों का मतलब है इसमें जयलम और फ्लोयम समभाणों तक पाए जाते हों तो ऐसे पैसमें दी चट्टानों में हुई थी बता दें कि पेलियो जो इक महा कल्प के सिलूरियन काल्प की चट्टाने थी इसमें सुर्वाती संभानों पौधों की खोज हुई थी या कले जी कि टेरीडोफाइट की उत्पत्ती इसी से हुई थी किस से सेलेरियन चट्टानों से नेक्स्ट कुश्चन है निमलखित में से कौन सा टेरीडोफाइट अब लुप्त हो चुका है एसा कौन सा टेरीडोफाइट है जो लुप्त हो चुका है खो गया है पीजीटी 2002 में कुश्चन पोचा गया था इसका आंसर होगा बी राइनिया मेजर राइनिया मेजर नामका टेरीडोफाइट अब लुप्त हो चुका है तो जो राइनिया मेजर है ये जीवास्म संभानी पोधा है जो अब लुप्त हो चुका है और इसके जीवास्म मध्ध डिवोनियन काल की चटानों में पूर्ब पादपकाय के रूप में परिरच्छित पाए गए थे भारत में साइलोटम प्राप्त किया जा सकता है नैनिताल से आबू से सिमला से पंचमरी से तो ये जो आप चितर देख रहे हैं ये साइलोटम का चितर है और प्रेश्ण में पूछा गया है कि भारत में साइलोटम कहां से प्राप्त किया जा सकता है तो इसमें कोई भी एक आं आंसर सही होंगे C और D दोनों आंसर सही है यानि सिमला में भी और पंच मढ़ी में भी ये साइलोटम ट्राप्त किया जा सकता है बता दें कि भारत में साइलोटम की केवल एक जाती साइलोटम निूडम पाई जाती है भारत में केवल साइलोटम की एक जाती पाई जाती है माचल प्रदेश में, पंचमढ़ी, पंचमढ़ी कहा है, मध्य प्रदेश में, दारजलिंग, तो दारजलिंग कहा है, पस्चिम बंगाल में, आधी छेत्रों में पाई जाती है, तो इनमें से कुल मिलागर के C और D सही होंगे, यानि सिमला और पंचमढ़ी, इसके अलावा, और आपसर मैंने आपको बताती है, दारजलिंग में भी पाई जाती है, कुल्लू में भी पाई जाती है, नेश्ट कुचन है, अन्तहपादपी कवक मूल किसके युग्मकोदभिद हैं, अन्तहपादपी कवक किसके युग्मकोदभिद जैकले कि प्रोथायलस हैं, तो पादवी कवग मूल लाइको पूडियम के युगम को भिद में पाए जाते हैं नेक्स कुश्चन है नम्रिकित में से कौन सा जीवास्म संभाहनी पौधा है जीवास्म संभाहनी पौधे का नाम बताना है जिसका आंसार होगा पहला राहिनिया जीवास्म समभानी पौधा है बता दें कि अब तक कि इस वंस की केवल दो जातियां राहिनिया मेजर और राहिनिया गोईन वगहानी ग्यात हैं इसके जीवास्म मध्ध डिवोडियन काल की चटानों में पूर्व पादपकाय के रूप में परिरच्छित पाए गए थे नेश कुछन है सरल्तम टेरिडोफाइटा है सरल्तम टेरिडोफाइटा काउन सा है टेरिडियम, सेलजनेला, राहिनिया, लाइकोपोडियम इसमें से सरल्तम टेरिडोफाइटा बताना है तो आंसर होगास में C. राइनिया सरल्तम टेरिडोफाइटा है और यहाँ सबसे सरल वो पुरातन समभानी पौधा है सबसे सरल वो पुरातन समभानी पौधों का समू हो है कह लिजी एक तरह से और इसकी उत्पत पेलियो जो एक महाकल्प से हुई है राइनिया के जिवास में की खोज किसने की ये बताना है तो इसका आंसर होगा पहला किंडेश्टन इवम लैंग ने राइनिया के जिवास में की खोज की थी और कप की तो 1917 में की थी next question है राइनिया के पौधे उन छेत्रों में विक्सित हुए जहां पर निम्नांकित वास्प रूप में उपस्थित था यहां पर राइनिया के पौधे विक्सित हुए जहां पर ऐसी कौन सी वास्प विक्सित थी जहां सलफर के वास्प थे और ये छेत्र अमलिये दलदलों में उपस्थित थे कहां अमलिये दलदलों में नेक्स कुछ चन है सिलेज नेला में किन लक्षणों की उपस्थिती होती है ऐसे कौंसेस में से लक्षण है जो सिलेज नेला में उपस्थित होते हैं प्रश्ण पूछा गया था इसका आंसर होगा बी बिसम बिजाडुकता राइजोफोर लिग्यूल युग्त पत्तियां एवं ट्रवेकुली अंतस्त तचा यह होगा सेलेजिनेरा के लक्षड की उपास्तिती होगी प्रश्ण पूछा गया था इसका आंसर होगा बी बीज प्रिकिर्ति पाई जाती है बीज प्रिकिर्ति किसमें पाई जाती है प्रश्ण पूछा गया था इसका आंसर होगा बी सिलेज नेला में बीज प्रिकिर्ति पाई जाती है तो मात्र पौधे मतलब बीजार धाने में निसेचन के काफी समय बात तक गुर बीजार को धारण किये रहना बीज स्वभाव का एक प्रमुग लक्षण होता है नेक्स्ट कुश्चन है तेरिडोफाइट्स में पाया जाने वाला सर्व साधारण रम्भ है तेरिडोफाइट्स में कौन सा सर्व साधारण रम्भ पाया जाता है तो इस पेसे आंसर सही होगा पहला प्रोटो इस्टील तेरिडोफाइट्स में पाया जाने वाला सर्व प्राचीन तम इस्टेल है तो इसका आंसर होगा पहला साइफोनो इस्टेल सबसे प्राचीन तम इस्टेल है साइफोनो इस्टेल आसा है आप लोगों को सभी कुश्चन समझ में आ गए होंगे तो आज के अंक में इतना ही अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्स से पहले प्राप्त हो जाए धन्यवाद